श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। मित्रों, आप सभी का पुनः Palm Blog मेरे चैनल में स्वागत है और यहाँ आप सभी को वीडियो मिलते हैं जीवन, ज्योतिष, अध्यात्म के निचोड़ के जो अमृत है वो हम प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। एक जो हमारा समुद्र शास्त्र है, ज्योतिष विद्या जो हमें सिखाता है, भारत का एक महान शास्त्र है और बहुत सटीक विश्लेषण की इसमें किया जाता है और हमारी आपकी कोशिश होती है कि इस चैनल के माध्यम से हम अमृत को प्राप्त करें। अब आज का जो विषय है मित्रों है, वो है कि आप किसी ज्योतिष के पास जाते हैं और आप जब उसको अपना हाथ दिखा देते हैं और या अपनी कुंडली दिखा देते हैं, अब वो आपसे बोलता है पूछिए, तो वो बोलता है पूछिए, तो अब आप क्या पूछेंगे? तो आप कभी-कभी आप लोगों को भ्रम की स्थिति हो जाती है कि क्या पूछना, लोग अपनी समस्याएँ पूछने लगते हैं। लेकिन मित्रों, सबसे पहले पूछना चाहिए आयु विद्या धन। आयु विद्या धन, सबसे पहले ज्योतिष से आयु विद्या धन पूछना चाहिए। और इसके बाद जो आपकी एक जो समस्या चल रही है घर में, अगर आप किसी समस्या खास के लिए जाते हैं तब तब वो समस्या की बात अलग, वो भी आप पूछेंगे। लेकिन अगर आप पहली बार जा रहे हैं तो आयु विद्या धन कैसे? अब ज्योतिष क्या करता है आयु निकालने के लिए, वो आपकी लाइफ लाइन को देखता है, कितनी बड़ी है, कितनी मोटी है। ये जितने भी सेंटीमीटर की होती है, जितने सेंटीमीटर की ये होती है लाइन, उसको हम सात से मल्टीप्लाई कर देते हैं। जैसे अगर चौदह सेंटीमीटर है तो हमने सात से मल्टीप्लाई कर दिया तो हो गया नाइन्टी एट। तो ऐसे हम आयु की गणना करते हैं। तो अब आयु ज्योतिष कैसे निकालता है, वो आपके जीवन की रेखा। अब जीवन की रेखा में आयु के साथ आपके सुख दुख और प्रोग्रेस भी जुड़ी होती है। अब वो भले ज्योतिष ना बताए तो यहाँ समझ समझ लीजिए और अपने हाथ में भी देख लीजिए। तो आप जब किसी ज्योतिष के पास में जाएंगे, आज मैं सभी मित्रों का जो इस जो मेरे चैनल के सब्सक्राइबर हैं उन सभी की उन सभी को आयु विद्या धन का हिसाब किताब आज का वीडियो देखकर मिल जाएगा। तो ज्योतिष क्या करता है, आपके जीवन रेखा को देखता है और जितनी जितनी बड़ी होती है लंबाई से, मैंने अभी कैलकुलेट करके बता दिया कि जितनी सेंटीमीटर की होगी उससे सात से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आपका जीवन निकल जाता है। ठीक, अब इसी में हमारे यहाँ प्रोग्रेस लाइन भी छुपी होती है, तो आप वो भी देख लीजिए इस लाइफ लाइन में। वीडियो बहुत शॉर्ट रखूँगा आज मैं, और यहाँ से भी हमारी कुछ कुछ प्रोग्रेस लाइन आयु वर्ग के हिसाब से निकलती रहती है, ये भी हम यहाँ देखते हैं। और अगर इसी लाइन पर कोई ऐसे ट्रायंगल की स्थापना हो जाए, जैसे ये ब्लॉक की स्थापना हो जाए, और तो मुझे इनकी लाइन पे नहीं दिख रहा है। जैसे ये ट्रायंगल की, तो ये इस्टेब्लिशमेंट को दिखाता है ट्रायंगल, और ऐसी अच्छी प्रोग्रेस को दिखाती है। तो ये हो गई आयु की गणना। अब आता है विद्या। आयु, विद्या और धन, ये तीन चीज़ पूछना चाहिए ज्योतिष से। और इसी, और अगर आप ज्योतिष के पास नहीं भी जा रहे हैं तो भी इन सवालों का जवाब आपके मन में आता रहता होगा। यहाँ देखकर जान लीजिए वीडियो। तो पहला हो गया आयु। तो आयु से एक मोटा मोटा हम ये सब भी जान पाते हैं। उसके बाद आती है विद्या। तो अब विद्या देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? किसी ने पूछा कि गुरुजी मेरी विद्या कैसी रहेगी? तो विद्या के लिए हम क्या करेंगे, हम देखेंगे सबसे पहले माइंड की लाइन। देखिए ये माइंड की लाइन कैसी है, उसके ऊपर कोई स्थापना के संबंध, इसके बीच में यह तो नहीं पड़ा, कोई डॉट्स डॉट्स तो नहीं आ रहे हैं, कुछ काले धब्बे जिसको तिल के रूप में तो नहीं है, क्या आगे जाके वो बाइफरकेट हो, हो रही है, क्या उसके ऊपर एक लाइन और आ रही है, क्या वो पूरी अक्रॉस जा रही है। तो इससे हम विद्या की गणना निकाल लेते हैं कि भाई विद्या कितनी होगी। और क्या देखते हैं यहाँ पे, देखिए यहाँ पे भी हम देखते हैं, ये होती है हमारी नॉलेज की लाइन। कहाँ होगी? ये रिंग फिंगर और मध्यमा के बीच में से निकलती है, इसे कहते हैं ज्ञान की लाइन। देखिए एक यहाँ एक और निकली हुई, इस मॉडल हथेली में दो निकली हुई है। तो ये ज्ञान की लाइन है, उस व्यक्ति को ज्ञान होता है। इन्फॉर्मेशन और जो पढ़ाई लिखाई हम यहाँ से भी देख सकते हैं, यहाँ से भी हम ज्ञान लेते हैं, लेकिन ये ज्ञान शुद्ध ज्ञान होता है जिससे आप अपनी आजीविका तक चला सकते हो, उसको कहते हैं असली ज्ञान। तो हम यहाँ से माइंड माइंड देख लेते हैं। और माइंड देखने के लिए और क्या तरीका है, तो माइंड देखने के लिए हमारे पास ये वाली लाइन भी होना चाहिए। मैं नई हथेली पे आपको बना के बताता हूँ। तो एक माइंड, हमारा जो व्यापारिक माइंड होता है उसकी लाइन यहाँ बनती है। तो ये मनी का ट्रायंगल भी उस, उसी लाइन पे, जैसे यहाँ एक हल्की लाइन बनी हुई है, तो ये बुद्धि की रेखा है जो बुध के पर्वत की ओर जाती है। तो इससे हम बुद्धि भी देख लेते हैं, इससे विद्या देख लेते हैं, इससे गूढ़ नॉलेज और इससे नॉर्मल जो गुरु का ज्ञान है, ज्ञान का तत्व, ये देख लेते हैं विद्या में। तो आयु हो गई, विद्या हो गई, अब हम धन की तरफ चलते हैं। अब धन देखना मित्रों हथेली में कठिन होता है और सबसे ज़्यादा लोग धन के धन के लिए ही आते हैं। तो धन के लिए हमें क्या देखना पड़ता है? ट्रायंगल कितना साफ़ सुथरा हो, बीच में डिस्टर्बेंस ना हो, कोई राहु की लाइन ने नहीं काट दिया हो, तो ये देख के पता कितना बड़ा है, उससे अंदाज़ा लग लग जाता है अरबपति है, करोड़पति है।
या हज़ारपति है। और अब हमें ये देखना पड़ता है कि वो कहीं से टूटा तो नहीं है, अगर कहीं से खुल गया है तो फिर बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। फिर वो प्रॉब्लम कहाँ से होगी, तो अब ये देखने के लिए हमें यहाँ आना पड़ता है, पहली इस उंगली के पहले पोरवे पर कि भाई ये ठीक ठाक है, जैसे ये ऊपर इनका चला गया है, ये नहीं होना चाहिए। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे यह है, यहाँ पे यह है, ये नहीं होना चाहिए। लाइन अच्छी बनी हुई है, शनि का पर्वत अच्छा बना है, एक, एक सिंपल लाइन भी है, लक की लाइन भी पहुँच रही है। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ से राहु की लाइन ने काटा भी है, यहाँ पे लाइन वीक भी हो रही है। तो ये सब हमें देखना पड़ता है, उससे मनी का ट्रायंगल खुल जाता है। फिर राहु अगर रेखा है तो फिर हमें केतु, केतु तक जाके देखना पड़ता है कि केतु में तो कोई खराबी नहीं है। और पहला मणिबंध, ये धन के लिए देखना, धन के आगमन के लिए हमें ये देखना पड़ता है। और हमारी मल्टी प्रॉपर्टी होगी, एंजल लाइन देखनी पड़ती है, अंगूठा मोटा होना चाहिए, ये, ये भी, ये भी धन बताता है, नहीं तो व्यक्ति आया धन को छोड़ देता है। और हथेली अगर रेक्टेंगल होगी तो बहुत अच्छा, क्या धन टिकेगा, बुध का पर्वत अच्छा होना चाहिए, क्या विस्तार मिलेगा, सूर्य का पर्वत अच्छा होना चाहिए। तो आयु, विद्या और धन, ये तीन चीज़ें आपको पूछना चाहिए। तो आज आपने एक बेसिक सीखा कि एक ज्योतिष निकालते समय क्या-क्या गणनाएँ करता है। आयु, विद्या, धन, ये कठिन है निकालना। ये वीडियो आप एक बार बार-बार आपको शायद देखना पड़ेगा। और फिर उसके ऊपर बनने वाले चिन्ह, ये वीडियो बनाने का पर्पस था कि थोड़ा बहुत आप ज़रूर देख सकते हैं, अपना मनी ट्रायंगल को समझ सकते हैं, जीवन रेखा को समझ सकते हैं, विद्या कहाँ से देखते हैं उसको भी समझ सकते हैं। मित्रों, एक चीज़ और मैंने गौर करी है, वो चलते चलते आपसे शेयर कर लूँ कि जब कोई व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त होता है तब मैंने जो अपना अनुभव साक्षात देखा है, आज मैं मित्रों इस चैनल के माध्यम से आज आपको एक राज की बात बता, बता रहा हूँ। उसके लाइफ लाइन पे उतना डैमेज नहीं होगा जितना उसकी heart line पे डैमेज होगा। कुछ जैसे कोई व्यक्ति 63 की एज में चला गया तो वो अब 63 ऑलमोस्ट यहाँ बना, ठीक है, तो यहाँ पे लाइफ लाइन में आपको कम डिस्टरबेंस दिखेगा यहाँ पे। लेकिन वही चीज़ अगर आप 63 के आसपास यहाँ heart line पे देखेंगे तो यहाँ आपको ज़्यादा बड़ा डिस्टरबेंस दिखेगा।
नॉर्मल में यहाँ आपको ज़्यादा बड़ा दिख सकता है, लेकिन यहाँ पे बहुत शार्प बनता है, कुछ ऐसा गोला सा बन जाता है, सूरज बन जाता है व्यक्ति जब मरता है तो। मरे हुए व्यक्ति के हाथ मैंने देखे हुए हैं और लोगों ने मना तो किया, लेकिन एक विद्या के रूप में जो मैं पोस्टमार्टम करना चाहता था वो मैंने किया। मित्रों, आपके साथ आज मैंने बांटा इसको और मुझे फ़ख्र है कि वो मैंने किया, ताकि हम समझ समझ जाएं। तो अगर मरता हुआ आदमी है तो उसकी लाइफ लाइन पे डैमेज आपको शायद देखने ना मिले, लेकिन heart line पे मिलेगा। वीडियो पसंद आया हो सब्सक्राइब कर दीजिए मित्रों। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। बने रहिए।